Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो मैं आपके लिए दोस्तों आपके हिंदी का क्वेश्चन पेपर लेके आ चुका हूँ। आपके क्लास ट्वेल्थ का दोस्तों यह 24 मार्च का पेपर है और दोस्तों यह आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलने वाला है। तो जल्दी से दोस्तों इसके सभी क्वेश्चनों को एक बार देख लीजिए और दोस्तों अपने नोटबुक में नोट कर लीजिए, क्योंकि यह क्वेश्चन पेपर आपको आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों मैं आपके लिए इसके सभी क्वेश्चनों को सॉल्व कराने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आपको दोस्तों सभी क्वेश्चन पेपर आपको प्रोवाइड हो सकें। देखिए पहला जो क्वेश्चन है आपका अपठित गद्यांश से लिया गया है, जिसमें आपको इस गद्यांश को पढ़ के सभी क्वेश्चनों के आंसर हल करने हैं। जैसे इसमें आंसर्स के क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है उचित पद्या उचित गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है। तो आपको शीर्षक बताना है, शीर्षक क्या होगा। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे तो इसमें दोस्तों अहिंसा के बारे में पूरी बातें बताई गई हैं कि अहिंसा किस प्रकार से अहिंसा किस प्रकार से दोस्तों एक मनुष्य में होनी चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, तो इसका उचित शीर्षक जो हो जाएगा वो हमारी संस्कृति का मूल आधार अहिंसा हो जाएगा। तो ऑप्शन आ यहाँ पे एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अहिंसा का दूसरा स्वरूप क्या है। तो अहिंसा का जो दूसरा स्वरूप है वो दोस्तों त्याग है। त्याग इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर दोस्तों इस पैसेज को आप पढ़ेंगे तो आपको दोस्तों अहिंसा के बारे में पता चलेगा कि अहिंसा का जो दूसरा रूप है वो त्याग होता है। ऐसे ही तीसरा क्वेश्चन है इसमें देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें मानव जीवन के लिए क्या आवश्यक है। तो मानव जीवन के लिए हमेशा दोस्तों सत्य और अहिंसा आवश्यक है। तो ऑप्शन दा इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें आप दोस्तों देख सकते हैं, इसका भी आपको आंसर देख देखने को मिल जाएगा मानव जीवन में दोस्तों अहिंसा। और देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए लोकतंत्र का अर्थ क्या है। तो लोकतंत्र का अर्थ हमेशा दोस्तों व्यक्ति की पूर्ण स्वतंत्रता होती है। तो व्यक्ति की पूर्ण स्वतंत्रता इसमें सा ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय संस्कृति का मूल आधार क्या होता है। तो भारतीय संस्कृता संस्कृति का जो मूल आधार है वो दोस्तों अहिंसा ही होता है। अहिंसा इसमें दोस्तों इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। जैसा कि आप इसका जो पैसेज का दोस्तों वो टाइटल देखेंगे शीर्षक, वो भी क्या है, संस्कृति का आधार ही है। नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए, नेक्स्ट पैसेज आ गया है ये। अब दोस्तों यहाँ पे पद्यांश से लिया गया है, ये भी आपको अपठित पद्यांश है और इसको पढ़कर आपको इसके क्वेश्चन आंसर हल करने हैं। जैसे इसमें पहला जो क्वेश्चन है, कवि ने धरती किसके बीज बोए हैं? कवि ने धरती में किसके बीज बोए हैं? तो कवि ने धरती में दोस्तों सेम के बीज बोए हैं। सेम के बीज इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें आप अगर पढ़ेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको सेम के बीज दबा दिए हैं, देखिए यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कवि ने लोभवश धरती में क्या बोया था? तो धरती में दोस्तों लोभवश पैसे बोए थे। पैसे इसमें क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कवि ने लोभवश पैसे बोए थे, तो पैसे यहाँ पे इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि किसके महत्व को नहीं समझ पाया था? तो कवि किसके महत्व को, धरती के महत्व को समझ नहीं पाया था, क्योंकि दोस्तों इसका जो शीर्षक है वो धरती से ही रिलेटेड है, वसुंधरा जिसे हम कहते हैं वसुधा। नेक्स्ट है यहाँ पे रत्न प्रसविनी किसे कहा गया है? तो रक्त रत्न प्रसवनी धरती को, वसुधा को कहा गया है। इसके बाद नेक्स्ट है धरती का पर्यायवाची क्या है? तो धरती का पर्यायवाची भी क्या है, वसुधा होता है। तो ऑप्शन आ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन तीसरा है जिसमें आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। इसमें कुछ ग्रामर से रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, जिसमें पहला क्वेश्चन है हिंदी देवनागरी लिपि है में लिखी जाती है, तो कौन सी लिपि में लिखी जाती है, देवनागरी। तो देवनागरी इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट है यहाँ पे मोहन गधा है, तो मोहन गधा है इसमें कौन सी लक्षणा, कौन सी शक्ति है? तो लक्षणा शक्ति है, लक्षणा शब्द शक्ति। क्या हो जाएगा दोस्तों, लक्षणा शब्द शक्ति इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे विचारों के प्रकटीकरण के लिखित व मौखिक रूप, मौखिक माध्यम को क्या कहते हैं? तो विचारों के लिखित व मौखिक माध्यम को भाषा कहते हैं। तो भाषा इसमें एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीपर पात सरिसमन डोला, तो पीपर पात सरिसमन डोला पंक्ति में उपमा अलंकार है, उपमा अलंकार हो जाएगा। इसके बाद वर्णों की बार बार जब आवृत्ति होती है तो उसमें अनुप्रास अलंकार होता है। वर्णों की बार बार आवृत्ति होती है उसमें अनुप्रास अलंकार होता है। इसके बाद वर्णों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं दोस्तों? वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं, शब्द कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए, इसमें अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है, जूही की कली किसकी रचना है? तो जूही की कली सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता है। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता है, तो निराला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। भक्तिन का ना, वास्तविक नाम क्या था? तो भक्तिन का वास्तविक नाम लक्ष्मी था, लक्ष्मी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मेंढक मंडली का दूसरा नाम क्या था? तो मेंढक मंडली का दूसरा नाम इंदर सेना था, इंदर सेना इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिंधु सभ्यता के नगरों के नाम बताइए। तो सिंधु सभ्यता के जो नगर हैं, जैसे कालीबंगा हो गया, जो मोहनजोदड़ो हो गया, लोथल हो गया और दोस्तों हड़प्पा हो गया, तो ये क्या है आपके सिंधु सभ्यता के नाम हैं, तो इनको भी आप नोट कर लें, हड़प्पा। इसके बाद ककार कितने प्रकार के होते हैं? ककार पांच प्रकार के होते हैं, ककार पांच प्रकार के होते हैं। जैसे पहला हो गया आपका केस, कंघा, केस, कंघा, कच्छा और दोस्तों कड़ा, कड़ा भी होता है, और लास्ट है आपका कृपाल। केस, कच्छा, कंघा और कड़ा, कृपाल, तो ये इसके राइट आंसर हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न सब परिभाषा परिभाषिक शब्दों को अर्थ कीजिए। तो एबिलिटी, एबिलिटी का अर्थ क्या होता है दोस्तों? योग्यता होता है, योग्यता इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इकोनॉमी क्या होता है दोस्तों? अर्थशास्त्र होता है। क्या होता है? अर्थशास्त्र होता है, अर्थशास्त्र, इकोनॉमी। नेक्स्ट है यहाँ पे दोस्तों, हालावाद के जन्मदाता किसे माना जाता है? हालावाद के जन्मदाता किसे माना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हरिवंश राय बच्चन। हरिवंश राय, कवि हरिवंश राय बच्चन इसका क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहलवान लुट्ठन सिंह का गुरु कौन था? तो पहलवान लुट्ठन सिंह का गुरु कौन था दोस्तों? बादल सिंह। बादल सिंह इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बादल सिंह पहलवान लुट्ठन सिंह का गुरु था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इसमें दोस्तों लघुत्तरात्मक प्रश्न है आपके, समाचार लेखन में इंट्रो किसे कहते हैं? तो इंट्रो क्या होता है दोस्तों? समाचार पत्रों में पहले पड़ाव का हिस्सा होता है, पहले पड़ाव को ही हम इंट्रो कहते हैं, जिससे पाठक को यह पता चलता है कि दोस्तों उसमें जो दोस्तों जो लेखन है उसमें जो ब्यौरा है वो किस किस से रिलेटेड है, अर्थात यह एक तरह से शीर्षक का कार्य करता है। तो ऐसे आप लिख सकते हैं। निराला के बादल राग कविता का प्रतिपाद्य स्पष्ट कीजिए। सहर्ष स्वीकारा है कवि का मूल भाव क्या है? बादल बाजार का जादू कब से ज़्यादा चलता है?
और चार्ली सबसे ज़्यादा स्वयं पर कब हंसता है? सिल्वर वेडिंग कहानी लेखक से क्या संदेश, लेखक क्या संदेश देना चाहता है? और जूझ कहानी की मूल संवेदना अपने शब्दों में लिखिए, उल्टा पिरामिड शैली को स्पष्ट कीजिए। ऐसे ही फीचर किसे कहते हैं, फीचर क्या है, इसको आपको बताना है। इसके बाद आपके निबंधात्मक प्रश्न आएंगे जिसमें आपको अथवा में क्वेश्चन दिए जाएंगे, जैसे आत्मपरिचय कविता में हृदयघात उद्गारों को व्यक्त कीजिए, या फिर उषा कविता में आए ग्रामीण परिवेशों का बिंबों को स्पष्ट कीजिए, परिवेश के बिंबों को स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट है आपका नमक कहानी के मूल संदेश पर प्रकाश डालिए, या फिर बाजार दर्शन पर बाजारीकरण की किस प्रवृत्तियों को बताया गया है। नेक्स्ट है सिल्वर वेडिंग कहानी के पारिवारिक मूल्यों को ह्रास की कहानी बताइए, या फिर महादेवी वर्मा की लिख, लिख, लिखा, महावीरी वर्मा द्वारा लिखा भक्तिन स्त्री विमर्श की कहानी है कैसे। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जीवन परिचय, या फिर शमशेर बहादुर सिंह का परिचय आपको बताना है। इसके बाद आपको सप्रसंग व्याख्या आएगी, जिसमें आपको कोई भी आपको पद्यांश जो भी पसंद है उसकी आपको व्याख्या करनी है कि किस किस सब पाठ से ये लिया गया है, लेखक कौन है, कवि, और इसको हिंदी में आपको सरल सरल शब्दों में आपको बताना है। ऐसे ही गद्यांश भी आएगा, इसको भी कोई भी अथवा में एक करना है। इसके बाद जिला अधिकारी बूंदी की ओर से अर्धवार्ष बूंदी की ओर से तिथि में परिवर्तन की विज्ञप्ति ज्ञात की ज्ञात कीजिए, तो विज्ञप्ति तैयार करनी है। या फिर निबंध भी आप इसमें देखिए, खेती हर मजदूरों को कुश्ती सीखने के लिए पहलवान स्कूल खाली, तो ये आपका वो है पैसेज है। इसके बाद आपको निबंध दिया जाएगा। निबंध में आप देख सकते हैं किस विषय पर, तीन किसी विषय पर, जैसे कोरोना हो गया, महिला सशक्तिकरण हो गया, मनरेगा, इसके इसके अलावा आपको महंगाई बेरोजगारी, महंगाई बेरोजगारी और दोस्तों यहाँ पे महंगाई बेरोजगारी और इस, इसके अलावा दोस्तों पर्यावरण प्रदूषण, ये भी आपको पढ़ के जाने हैं। महंगाई बेरोजगारी पर्यावरण प्रदूषण और, और दोस्तों यही आपको इनमें से कोई एक भी आ सकता है। तो I hope दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.